नमस्कार, Teachers Academy online coaching institute से मैं हूँ ambrish shukla. मित्रों, अच्छी खबर भी है और बुरी खबर भी है, मिली-जुली खबर है। तो ये जो खबर आपको बता रहा हूँ ये काफ़ी पुरानी है, लेकिन इसमें नया ट्विस्ट आ गया है। नया ट्विस्ट ये आ गया है कि पूरी जो सरकार है वो चाह रही है कि नया शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो है उससे भर्तियां निकाली जाएं और उसके जो नियम है फॉलो किए जाएं। लेकिन कोरोना के कारण वो आयोग अब लगभग टल चुका है कि जो नया आयोग है वो अभी काम नहीं करेगा। अर्थात उच्चतर सेवा शिक्षा आयोग और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और परीक्षा नियामक प्राधिकरण, ये तीनों आयोग जो हैं वो अपने अनुसार काम करते रहेंगे। कोरोना तक एक साल का लगभग उन्होंने समय अतिरिक्त दे दिया है इन तीनों आयोगों को। लेकिन बीच में ही अगर कोरोना की स्थिति ठीक होती है तो स्वाभाविक है कि यह नया आयोग गठित हो गया है और इसके नियमों को लागू कर दिया जाएगा। अब इसके नियमों को लागू कब किया जाएगा और ये भर्तियां कब आएंगी, तो मैं आपको माध्यमिक सेवा चयन बोर्ड से कौन सी भर्ती आ रही है और कब आ रही है इसकी पूरी सूचना दूंगा, सीटें कितनी आ रही है इसकी सूचना दूंगा और आपको ये बताऊंगा कि हायर की वैकेंसी के विषय में क्या नियम है और प्राइमरी भर्ती जो आने वाली है उसके नियम क्या होंगे। तो चलिए लगातार वीडियो में बने रहना है, शुरुआत करता हूं। देखिए, नया शिक्षा सेवा आयोग है, इसमें कुल मिला के क वर्ग, ख वर्ग और ग वर्ग तीन तरह की सेवाओं को जोड़ा गया है। क वर्गीय में उच्च शिक्षा में सहायक आचार्य, महाविद्यालय के प्राचार्य चयन होगा। ख वर्ग में माध्यमिक शिक्षा में प्रधानाचार्य, प्रवक्ता और एलटी ग्रेड शिक्षकों की नियुक्ति होगी और ग वर्ग में प्राथमिक शिक्षा में सहायक अध्यापकों की नियुक्ति होगी। ये तीन तरह की सेवाएं होंगी जो प्राथमिक, माध्यमिक और उच्चतर को जोड़कर एक आयोग के गठन के तहत काम करेंगी। इसमें चौदह सदस्य होंगे और इनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है। आठ और छः सदस्य इसमें अलग-अलग होंगे, तो उसका भी हमको बहुत खास मतलब नहीं है। जो हमारे खास मतलब की चीज़ है वो उस पर हम सीधे पहुंचते हैं। देखिए, यहाँ पर परीक्षा नियंत्रक होगा। चैप्टर थ्री में इन्होंने कहा है कि आयोग महाविद्यालयों के प्राचार्य, सहायक आचार्यों, माध्यमिक के प्रधानाचार्य, प्रवक्ता, एलटी ग्रेड टीचर, प्राथमिक में सहायक अध्यापकों की नियुक्ति हेतु अलग-अलग परीक्षाएं साक्षात्कार कर सकेगा। तो इसमें इन्होंने एकदम से स्पष्ट कर दिया है कि ऐसा नहीं कि केवल एक आयोग जो है वो सबका करवाएगा, ये अपना अलग-अलग सब कुछ करवा सकते हैं। आयोग को परीक्षा प्रणाली, परीक्षकों, प्रश्निकों, परीक्षा साक्षात्कारकर्ताओं की नियुक्ति के पैनल का निर्धारण करने का अधिकार होगा। मतलब लगभग सारी चीजें अलग-अलग ही होंगी, ऐसा नहीं है कि एक आयोग के बॉडी के गठन के तहत सभी काम करेंगे। ठीक है, आयोग उच्च उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग उन्नीस सौ अस्सी, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ अस्सी विहित अधिकृत समस्त कार्यों का अधिकार धारण करेगा। उन्नीस सौ अस्सी में जो नियम निर्धारित किए गए तो उसी के तहत नियम काम होगा, अर्थात इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है।
चैप्टर चार में ये बताया गया है कि कवर्गीय सेवाएँ हैं, इसमें उच्च शिक्षा में सहायक आचार्य हेतु सामान्य ज्ञान एवं संबंधित विषय लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। अर्थात सत्तर और तीस का गुणांक होगा, अर्थात सत्तर नंबर का लिखित परीक्षा और तीस अंक की इंटरव्यू रखा जाएगा, जो कि अभी भी है। आचार्य महाविद्यालय में प्राचार्यों की नियुक्ति हेतु विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा निर्धारित प्राचार्यों की नियुक्ति में मानक मान्य होंगे, जिसमें एपीआई प्रशासन प्रशासनिक दक्षता, विधि व्यवस्था हेतु निर्धारित होंगे तथा साक्षात्कार के लिए अलग से निर्धारित किए जाएंगे। तो इसमें एक बड़ी चीज आप देख के सामने आ रहे हैं कि इसमें भैया अब एपीआई सिस्टम भी लागू किया जाएगा। अभी तक एपीआई सिस्टम नहीं लागू था, लेकिन अब इसमें भी एपीआई सिस्टम लागू किया जाएगा। ख वर्गीय सेवाएं देखते हैं। ख वर्गीय सेवाओं में संबंधित विषयों सामान्य ज्ञान की लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार हेतु निर्धारित अंक के अनुसार मेरिट का निर्धारण होगा। यही अभ्यर्थी यदि प्रशिक्षित स्नातक एवं राज्य सरकार द्वारा अन्य एलटी ग्रेड की योग्यता धारण करते हैं तो उस पद के लिए भी लिखित परीक्षा में आर्य होंगे। साथ ही साथ सामाजिक विज्ञान विज्ञान के दो विषयों के आधार पर एलटी ग्रेड की अलग अलग परीक्षाएं भी आयोजित की जा सकेंगी। तो ध्यान रख लीजिए कि जो यहाँ पर जो जूनियर है, इन्होंने एकदम से स्पष्ट कर दिया है, आप इसको बहुत अच्छे समझिएगा कि जो जूनियर का है उसको दो भागों में बांट रहे हैं, एक तो सामाजिक विज्ञान और दूसरा विज्ञान, मतलब सोशल साइंस एंड साइंस को अलग-अलग भाग में इन्होंने बांट दिया है। अर्थात नया आयोग अगर लागू हो जाएगा उसके बाद जूनियर की भर्ती आएगी तो बहुत सारे लोग इससे बाहर हो जाएंगे। अर्थात जिनका कॉम्बिनेशन नहीं है, जो लोग बी फार्मा किए हैं, जो लोग बी टेक किए हैं और उसके बाद बी एड किए हैं, ऐसे सभी लोग बाहर हो जाएंगे, क्योंकि फिर वहां पर ग्रेजुएशन में आपका साइंस होगा तो वो साइंस में जाएंगे और सोशल साइंस होगा ग्रेजुएशन में तो आप सोशल साइंस में जाएंगे। स्नातक एवं राज्य स्नातक के लिए बात हो गई। ग वर्गीय सेवाओं में, अच्छा ख वर्गीय सेवाओं के लिए ये बात सभी के लिए लागू हो जाएगी। ग वर्गीय सेवाओं में देखें तो प्राथमिक शिक्षा में सहायक प्राध्यापकों की भर्ती है तो साक्षात्कार नहीं होगा, जो सबसे बड़ी बात है। और इस परीक्षा में अभ्यर्थी भाषा ज्ञान, शिक्षक रुचि, सामान्य अध्ययन पर आधारित लिखित परीक्षा एवं केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार द्वारा अर्हता निर्धारित टीटी और सीटेट की प्राप्त अंकों का एक बटा चार अंक अभ्यर्थी के मेरिट का भी अंक निर्धारित चयन किया जाएगा। मतलब यह है कि आपको सीटेट और यूपी टेट के कुल प्राप्त अंकों का एक बटा चार इसमें जोड़ा जाएगा और एक सुपर टेट का एग्जाम भी कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये हो गया। अब आपको दिखाते हैं कि जो आयोग की तरफ से सूचना निकाली गई है, इसमें मंडलीय शिक्षा निदेशक बेसिक का है, उत्तर प्रदेश के लिए है ये। इसमें इन्होंने ये कहा है, आपको सीधा नहीं दिखाई दे रहा होगा, प्रिंट थोड़ा सा धुंधला है, लेकिन इन्होंने ये कहा है कि स्कूलों ने अभी तक इनको अधियाचन की लिस्ट नहीं सौंपी है, जिसकी वजह से ये सीटें नहीं निकाल पा रहे, नहीं अभी तक ये भर्ती निकाल देते। तो इन्होंने एक डेट दी है कि अगर आप इस डेट के भीतर, ये डेट इन्होंने क्या दी है, हो सकता है थोड़ा सा आपको दिखाई दे दे। इन्होंने कहा है कि सत्ताईस सात दो हज़ार बीस तक ईमेल आईडी पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। तो इन्होंने सीधा कह दिया है कि हर हाल में तेईस सात दो हज़ार बीस तक, मतलब तेईस तारीख कब है आप जान ही रहे हैं, तेईस तारीख कब है, तो मतलब आज की ये बात थी, आज तक के लिए था कि इसको भैया आप उपलब्ध करवाएं, हाँ सुनिश्चित करें। उक्त के अतिरिक्त शासकीय सहायता प्राप्त जूनियर अस्पतालों में प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक के रिक्त पदों पर जनपदवार इस कार्यालय के द्वारा वर्तमान में शिक्षित विद्यालयों में अभियान वितरण पत्र के संज्ञान संलग्न है। मतलब इन्होंने कहा कि इसके बाद सुनवाई नहीं होगी, आपको हर हाल में यहाँ पर सौंपना ही पड़ेगा। प्रकरण में अब इन्होंने कहा है, प्रकरण में अब और अधिक अनावश्यक विलंब विलंब कदापि न किया जाए। शीघ्र प्राथमिकता के आधार पर उपरोक्तानुसार वर्णित सूचना समयबद्ध के उपलब्ध कराई जाए, अन्यथा प्रकरण में किसी भी प्रतिकूल स्थिति के लिए आप उत्तरदायी होंगे। तो कुल मिलाकर एक धमकी दी गई है कि भैया जूनियर में जो अधियाचन है उसको क्लियर करके दे दो, नहीं तो सरकार इस पर कार्रवाई करेगी। अब मुझे एक चीज़ नहीं समझ में आती कि सरकार यहाँ पर लचर है कि जो लोग अधियाचन सौंप रहे हैं वो लोग लचर हैं। तो कोई भी हो, ये बात तो अभी स्पष्ट हो ही जाएगी, लेकिन इससे ये लग रहा है कि जल्द ही आपको एक नई भर्ती देखने के लिए मिलेगी, वो होगी जूनियर की। ये भर्ती आपको कब देखने के लिए मिलेगी? ये भर्ती आपको सितंबर महीने में देखने के लिए मिल सकती है। और आपको बता दूँ कि माध्यमिक सेवा चयन बोर्ड से TGT PGT की भर्ती भी आने वाली है, वो भी सितंबर में आएगी। जूनियर की भर्ती भी सितंबर से अक्टूबर महीने में आ सकती है, लेकिन प्राइमरी की भर्ती की अपेक्षा इस साल के लिए आप मत करिए, मैं झूठी दिलासा नहीं दूंगा। मित्रों, यूपीएसआई की भर्ती आने वाली है और उच्चतर में भी भर्ती आने वाली है। तो ये उच्चतर का जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम है उसके लिए भी भर्ती आने वाली है। अब मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो कॉमन पेपर होता है थर्टी क्वेश्चन का, उसकी तैयारी विषय विशेषज्ञों के द्वारा कराई जा रही है। हिंदी भी आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मिल जाएगा, साथ ही साथ इतिहास असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मिल जाएगा। बहुत सारे विषय ऐसे हैं जिनके आप सीधी तैयारी हमारे यहाँ कर सकते हैं। दूसरी चीज़ यह है कि TGT PGT के सभी विषय आपको हमारे यहाँ मिल जाएंगे। आपको हिंदी मिल जाएगा, कला मिल जाएगा, एसएसटी मिल जाएगा और इसी तरह के जितने भी बड़े या छोटे विषय हैं, मैथ मिल जाएगा, इंग्लिश मिल जाएगा, साइंस मिल जाएगा, सब की तैयारी आपको करवाई जाएगी और पूरे नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। इसी के साथ साथ हमने यूपीएसआई का नया बैच स्टार्ट किया है। यूपीएसआई बैच में भी आप प्रवेश ले सकते हैं और बहुत ही अच्छी तैयारी कराई जाएगी। प्रतिदिन आपको चार घंटे क्लासेस दी जाएंगी, अगर उसमें भी आप तैयारी से अगर अपने आप को जोड़ना चाहते हैं।
इन सारी तैयारियों के लिए, सारी विषयों के जुड़ने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पर। Nine six two eight nine five nine two three seven छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर आप हमको व्हाट्सएप करेंगे, हम आपको अपने टेलीग्राम के फ्री चैनल से भी जोड़ लेंगे। साथ ही साथ आपको एक मैसेज भेजा जाएगा जिसमें आपको पूरी फी डिटेल होगी कि किस प्रकार से आप जुड़ेंगे, किस प्रकार से आपको नोट्स प्रोवाइड होगा, किस प्रकार से क्लासेज प्रोवाइड होंगी, क्लासेज का समय क्या होगा, कौन टीचर पढ़ाएगा, पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही साथ डेमो भी मिल जाएगा। तो मित्रों आज के लिए इतना ही। बाकी कोई आपकी समस्या हो, कोई जानकारी चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं, अन्यथा आप हमको व्हाट्सएप करके भी पूछ सकते हैं। जानकारी कैसे लगी मुझे जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।